सभी को नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे UPSC Pre 2024 को लेकर आपके मन में बहुत सारे Doubts रहते हैं जो आप कमेंट करते रहते हो और उन्हीं कमेंट के आधार पर ये आज का वीडियो बनने जा रहा है। कौन-कौन से डाउट रहते हैं कि कई बच्चों के डाउट ये रहते हैं कि हमारी तैयारी अभी आधी अधूरी है तो हमें 2024 में देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। कई बच्चे कहते हैं हमारा अभी ऑप्शनल सब्जेक्ट तैयार नहीं है, आधा ही तैयार है, देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, और टेस्ट सीरीज देना है या नहीं देना, कौन सी देना है। छोटे-छोटे डाउट रहते हैं जिन पर हम बात करने वाले हैं और ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। तो आशा करता हूँ वीडियो को आप लाइक शेयर जरूर करोगे, कमेंट करके बताओगे कि आपके और भी कोई डाउट हो तो उनको भी एड्रेस हम करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये पॉइंट उठाते हैं कि कई बच्चों के मन में स्किप की प्रवृत्ति आने लगती है कि हमारी तैयारी अभी ठीक नहीं है, टेस्ट सीरीज हमने दिया, हमारा स्कोर बेकार हो गया तो हम अगले साल देते हैं। तो मेरा मानना यह है कि दोस्तों अगले साल भी ये समस्या आने वाली है आपके साथ में, अभी भी आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो, ठीक है। आप एक अपनी स्ट्रेटजी बनाओ। मैंने कई कितनी वीडियो बनाकर आपको बताया है कि कहाँ कैसे पढ़ना है, कौन सी किताबें पढ़नी है, कैसे अपना जो फोकस एरिया है UPSC का उसको देखना है। तो अभी ये चीज़ें माइंड में मत लाओ कि हमें स्किप करना है या नहीं करना। जब आपको अटैम्प्ट नहीं देना हो तो लास्ट में डिसाइड करना, मई में पाँच पाँच दस दिन पहले डिसाइड करना कि आपका अटैम्प्ट ख़राब चला जाएगा, तो आप उस समय डिसीजन लेना। अभी से आप ये करोगे तो आप चार महीने ऐसे वेस्ट कर दोगे, कोई फ़ायदा नहीं होने वाला उस चीज़ का, ठीक है। दूसरा पॉइंट आता है कि अभी हमारा ऑप्शनल सब्जेक्ट या तो फिफ्टी परसेंट तैयार है या बिल्कुल भी तैयार नहीं है। तो दो चीज़ें हो सकती हैं, जिनका बिल्कुल भी तैयार नहीं है तो उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा। लेकिन जैसे कुछ ऐसे सब्जेक्ट है, जैसे हिंदी साहित्य जैसे सब्जेक्ट है जो आपका थोड़ा बहुत भी तैयार है तो प्री के बाद में उनको कवर किया जा सकता है, और जिनका फिफ्टी प्रतिशत से अधिक तैयार है तो वो चिंता मत करो, आराम से बाकी का आप प्री के बाद भी कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पे चैलेंज किस चीज़ का है, प्रीलिम्स निकालना मुश्किल है। मेंस मेरे हिसाब से थोड़ा सा उस कंपटीशन भी कम हो जाएगा। आप जानते हो वहाँ पे फिर पंद्रह हज़ार बच्चे हैं, यहाँ पे पाँच लाख बच्चे हैं, तो आप भी जानते हो कंपटीशन वहाँ पे कम होने वाला है। लेकिन यदि आप उस समय तैयारी करोगे, जैसे आपका प्रीलिम्स हो गया तो वो तीन महीने है ना, आप एक साल बना सकते हो, इतनी अच्छी उस समय पढ़ाई होती है। क्योंकि मैंने चार मेंस लिखे तो मैं ये बता सकता हूँ ये बात, और जिसमें तीन फिर इंटर कॉल भी हुई है, तो इस चीज़ को मैं अच्छे से जानता हूँ कि इस समय जो चिंता आती है ना वो फालतू की चिंता आती है, कोई मतलब नहीं है उस चीज़ का। तो जिनका ठीक ठाक तैयार है, फिफ्टी परसेंट तैयार है, तो मेरे हिसाब से प्रीलिम्स एग्जाम में बैठना चाहिए। ये स्किप वाली प्रवृत्ति मत लाओ अभी, है ना, नहीं तो अगले साल भी वही समस्या आने वाली है, कोई उसका फ़ायदा नहीं होने वाला है, ठीक है। तीसरा जो क्वेश्चन एड्रेस किया जा सकता है वो है टेस्ट सीरीज को लेकर। बच्चे कहते हैं कि टेस्ट सीरीज लगाएं या नहीं लगाएं, तो कौन सी लगाएं। तो इसमें मेरा आंसर है कि पहले पी वाई क्यू लगाना है। UPSC के जैसे ग्यारह साल के पी वाई क्यू हमने भी निकाले हैं, आप सी सी भी आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन आप चेक करोगे तो आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएंगे। तो पहले पी वाई क्यू की प्राथमिकता रखना और बाद में क्या करना है, एक टेस्ट सीरीज, कोई भी एक टेस्ट सीरीज, ज़्यादा नहीं करना है। कोई एक टेस्ट सीरीज तीस पैंतीस टेस्ट आते हैं मार्केट में, फोटो कॉपी उठानी है वैसा ना, ऐसा भी नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा इसमें पैसा खर्च करने की नीड है, वो नीड नहीं, बिल्कुल नहीं है। हम भी ऐसा ही करते हैं, मार्केट में जो फोटो कॉपी मिलती है, जो पसंद आती है, उनकी एक टेस्ट सीरीज उठा के लगा सकते हैं। और कैसे लगाना है, तो जैसे उसमें वो आपकी स्ट्रेटजी हो सकती है कि आप सेक्शनल वाइज टेस्ट पहले लगाओगे, फुल टेस्ट बाद में लगाओगे, वो आपकी एक अच्छी स्ट्रेटजी हो सकती है। लेकिन उसमें एक चीज़ ध्यान रखना, एनालिसिस प्रॉपर करना।
अच्छा, इसका इससे जुड़ा हुआ एक बड़ा डाउट आता है बच्चों के मन में कि उनका स्कोर तीस पैंतीस आ रहा है, बहुत ही कम स्कोर आ रहा है, तो उनको डर लगने लगता है, तो उनको लगता है कि उनकी तैयारी अच्छी नहीं है, अगले साल देते हैं। तो ऐसा नहीं है, टेस्ट सीरीज में स्कोर मैं अपना बताऊं तो कई बार चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी आते हैं, ऐसा कोई बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं आता है। और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि टेस्ट सीरीज का स्कोर रियल UPSC exam में उतना मायने नहीं रखता। क्यों नहीं रखता कि आप पीवाईक्यू देखते हो तो UPSC के क्वेश्चन का एक बैलेंस होता है। टेस्ट सीरीज में क्या करते हैं, कई बार क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ बना दिए, फैक्चुअल बना दिए, तो वो एक समस्या आती है। लेकिन निश्चित रूप से उस चीज़ से घबराना नहीं है कि आपका तीस स्कोर आ रहा है। आप अपनी गलतियों को फाइंडिंग करो, गलतियों के बाद में आप क्या करोगे, जो चीज़ें आप पढ़ रहे हो उसमें हो सकता है आपकी रिवीजन की स्ट्रेटजी थोड़ी गलत हो, आपने रिवीजन नहीं किया हो, पढ़ाई पढ़ा हो केवल, तो फिर उसके अकॉर्डिंग आप क्या कर सकते हो, अपनी एक स्ट्रेटजी बना सकते हो कि आपको रिवीजन करना है और जो टॉपिक हमें पढ़ने हैं उनको देख के हमें सही से उनको एनालिसिस करके आगे टेस्ट लगाने हैं। तो टेस्ट को लगाने हैं, लेकिन लास्ट में देख लेना अपने हिसाब से। और फिर डाउट, कई प्रकार डाउट रहते हैं कि अभी मेंस के बहुत सारे ऐसे टॉपिक है जो तैयार नहीं है, तो क्या हमें हम दे या नहीं दे। जैसे विशेषकर जीएस के टॉपिक की बात करें तो जैसे प्रीलिम्स में क्या होता है कि जैसे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, जो जीएस वन टू थ्री अपना है वो वैसे भी ओवरलैप होता है सिलेबस, है ना, दोनों साथ साथ चलते हैं, तो उनकी चिंता मत करो। आप जो पढ़ोगे प्रीलिम्स एग्जाम के लिए आपके मेंस में भी काम आएगा, तो उसकी भी आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है, ठीक है। इसके अलावा एक सी सेट को लेकर भी बच्चों के मन में डाउट रहता है कि सी सेट की कोचिंग करें या नहीं करें, ठीक है, या कहाँ से पढ़ें। तो पहले कोशिश करो यूट्यूब से आप देख लो, बहुत सारे टीचर फ्री में पढ़ाते हैं, मैथ रीजनिंग पढ़ाते हैं, पैसेज मैंने कितनी वीडियो बना दी है, और पैसेज की अपनी किताब भी डिस्क्रिप्शन चेक करना, बहुत शानदार किताब है, वो वहाँ से आप कर सकते हो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से ये है कि आप अपने हिसाब से इसमें कोई मैथ रीजनिंग कोई टीचर पढ़ा रहा है तो आप कर लो, कोई कोचिंग कर लो हज़ार दो हज़ार रुपये की, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। एक नेक्स्ट डाउट सबसे बड़ा रहता है बच्चों के मन में कि डाउट रहता है या समस्या रहती है कि पढ़ने में मन नहीं लगता, डर लगता है कि पता नहीं प्री होगा या नहीं होगा, तो वो डर सब में है, मेरे में भी उतना ही डर है जितना आप में। लेकिन डर किन बच्चों को लगता है? डर उनको बच्चों को लगता है जिनको ज़्यादातर डर की बात करें तो उन जो सीरियस एस्पिरेंट है उनको डर लगता है कि वो कई बार उनका एक दो नंबर से फेल हो गए, मार्क से फेल हो गए, तो आगे डर है कि कहीं वापस फेल नहीं हो जाए। तो आप सीरियस एस्पिरेंट हो तो थोड़ा बहुत चिंता तो आपकी आएगी और वो चिंता आपको पढ़ने के लिए भी प्रेरित करेगी, तो वो एक स्वाभाविक आपका डर है, कोई दिक्कत नहीं उस चीज़ को लेकर, और डरने की कोई नीड नहीं है। वैसे UPSC आपका <laughs> रियल एग्जाम में जो एप्टीट्यूड चेक कर रहा है तो उसके अंदर अपने को पास होना है, क्योंकि यहाँ के अंदर वो दो घंटे का पेपर जो सी सेट का है या जीएस की आप बात करोगे वो सेट इस प्रकार किया गया कि आपकी बहुत सारी वहाँ पे काबिलियत चेक होने वाली है, तो डरने की वैसे भी आपको नीड नहीं है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे कॉमन डाउट मेरे हिसाब से इस वीडियो से आपके एड्रेस हुए होंगे। बाकी आप कमेंट करके और डाउट बताओगे तो उस पर हम बात करेंगे। बाकी जैसे एक हम मेंटरशिप सेशन भी लेते हैं जिसमें क्या है, प्रीलिम्स के बहुत सारे रिकॉर्डेड वीडियो हमने डाल दिए हैं, सी सेट के पैसेज के डाल दिए हैं, एटी टू वीडियो जीएस के पाँच साल के उसमें हमने डाले हैं, बहुत सारा कंटेंट हमने डाला है। तो इसको हमने नाम दिया है एक smart P Y Q and mentorship live session का रखा है, जहाँ पे वीकली हम लाइव सेशन बच्चों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, उनकी जो समस्या होती है उनके सामने बात करते हैं उनसे, ठीक है। तो आप भी जुड़ सकते हो, साइड में स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा मेंटरशिप सेशन का। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।